So, Hello Friends, Welcome back to my channel दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आप लोग लावा इतरी कीपैट मोबाइल फोन में किसी भी काल को डैवर्ट कैसे कर सकते हैं यानि सभी काल को आप डैवर्ट कैसे कर सकते हैं तो इस वीडियो में आज मैं इसके बारे मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो देखने की से पहले आपको एक छोटी सी रिक्पेश्ट है और आप वीडियो पर पहली बारे हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और bell notification को भी on कर दें तो सबसे पहले आपको अपने mobile की settings पर जाना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अपने mobile की settings पर जला जाता हूँ उसके बाद आपको phone settings के नीचे आपको call settings दिखाई देगी आपको call settings पर click कर देना है यहाँ पर आपको मैं जूम करके दिखा देता हूँ यहाँ पर call settings का आपको option मिलता है आपको call settings पर click करना है उसके बाद यहाँ पर आपको sim 1 setting और advanced setting देखने को मिल जाती है आपको यहाँ पर sim 1 setting पर click करना है उसके बाद नीचे second number पर आपको call divert का option जो है दिखने को मिल जाता है आपको simply call divert पर click करना है उसके बाद यहाँ पर आपको सबसे उपर divert all voice calls पर click कर देना है जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे उसके बाद आपको 3 options दिखेंगे activate, deactivate, query status तो आपको यहाँ पर activate करना है तो एक्टिवेट पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको ये टू न्यू नंबर और टू वाइस मेल पर क्लिक करवाएगा तो यहां पर आपको टू न्यू नंबर पर क्लिक करना है उसके बाद यहां पर आपको नंबर डाल देना है अब यहां पर आप जो भी नंबर डालेंग तो जब आपके मोबाइल नमबर पर कोई काल करेगा तो उसी नमबर पर यह जाएगी तो इस तरह से आप जो है काल डाइवर्ट लावा इथरी स्मार्टफूट की पाइड मोबाइल में लगा सकते हैं आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमें बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी झाल झाल